हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल study26 पर। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग देखेंगे Yoga Philosophy And Practices। जिन बच्चों ने बीएससी के रूप में इसको लिया है तो उन बच्चों के लिए Objective Question का बहुत ज़्यादा डिमांड हो रहा था, तो उसी के बिहाफ पे हमने Objective Question को लाया हुआ है, ठीक है। तो आज का वीडियो यही है कि Objective Question के जो भी हैं इससे संबंधित उनको आप देख पाइएगा आज के वीडियो के माध्यम से, ठीक है। और देखिएगा इसमें कितना आपका सही होता है, आप कितना जानते हैं, ये भी आप खुद ही अपना आकलन कर लीजिएगा, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देखिए, पतंजलि के योग सूत्र को विभाजित किया गया है, तो इसको क्या भाग में बांटा गया है, ये बात आपको हम कल ही पढ़ाए हैं, तो ये चार भाग में बटा हुआ है, ठीक है। तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। पतंजलि के योग सूत्र में कुल सूत्रों की संख्या कितनी है, तो इसके उत्तर को देखने से पहले हम आपको किताब का कुछ स्क्रीनशॉट दिखाते हैं, क्योंकि आपको बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है कि किताब में क्या है। तो किताब में देखिए क्या है, समाधि पाद इक्यावन, साधन पाद पचपन, विभूति पाद पचपन, केवल्य पाद चौंतीस सूत्र होते हैं और कुल मिलाकर संपूर्ण सूत्रों का योग एक सौ पंचानवे होता है। ये एक किताब का हमने रेफरेंस दे दिया कि कुल एक सौ पंचानवे सूत्र होते हैं, जो कि किताब का हमने दिया। अब दूसरा भी देख लीजिए, दूसरे किताब का भी देख लीजिए कि ये देख लीजिए पूरा का पूरा वही है लिखा हुआ। महर्षि पतंजलि एक महान संत थे, उन्होंने एक सौ पंचानवे योग सूत्र एकत्रित किए। देख लीजिए दोनों में ही एक सौ पचानवे ही है। अगर आपको लगे कि गूगल पे एक सौ छियानवे दिया है तो हम उसी को मानेंगे, तो आप निश्चित मानिए उसी को, इसको नहीं मानिएगा, ठीक है। यानी आपको जो अच्छा लगे उसको मान लीजिएगा, लेकिन किताब में एक सौ पंचानवे है, हम वही बता रहे हैं आपको, ठीक। दूसरा हो गया ये। तीसरा प्रश्न आप देख लीजिए, तीसरा प्रश्न आपके लिए है कि पतंजलि के योग सूत्र का सबसे प्राचीन भाष्य किसने लिखा है, यानी उनका जो योग सूत्र है पतंजलि का, उसके ऊपर सबसे प्राचीन यानी सबसे पहली बार किसने भाष्य लिखा है, तो यही क्वेश्चन पूछ रहा है। तो ये है वेद व्यास जी का, ठीक है। वेद व्यास जी का सबसे प्राचीन भाष्य इन्हीं के योग सूत्र पर था। तो पहली बात ये ध्यान में रखिए, पतंजलि का योग सूत्र जो है क्या भाग में बटा हुआ है, तो चार भाग में, उसमें कितने सूत्रों की संख्या है एक सौ पचानवे किताब के अनुसार। आप गूगल को मानते हैं तो आप गूगल को मानिए, आप, हम आपको रोकेंगे नहीं, ठीक है। वेद व्यास जी इनके पहले टीकाकार हैं, यानी कि इनके जो बुक है पतंजलि का योग सूत्र, उस पर पहला भाष्य वेद व्यास जी के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। अगला है देखिए, स्वाधिष्ठान चक्र नियंत्रित करता है, यानी स्वाधिष्ठान चक्र क्या नियंत्रित करता है, यही क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे। अविश्वास को नियंत्रित करता है, सर्वनाश को नियंत्रित करता है, क्रूरता को नियंत्रित करता है, या उन इनमें से सभी। तो इसका सही उत्तर होगा इनमें से सभी, यानी कि स्वाधिष्ठान चक्र जो है ये सभी को, अविश्वास है, सर्वनाश है, क्रूरता है, ये सबको नियंत्रित करने का काम करता है। और चक्र की संख्या कितनी है आपको बताना है। अगला क्वेश्चन तो वही होगा। तो मानव शरीर के चक्र की संख्या सात है, जो कि आप जानते हैं। अष्टांग योग में आसन का स्थान क्या है, यानी कि आसन क्या नंबर पे आता है अष्टांग योग, मतलब आपको पता है कि योग के आठ भाग हैं, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, समाधि, ये सब आप जानते हैं। तो इसमें से जो है आसन का क्या स्थान, तो आसन का तीसरा स्थान है, यम नियम आसन, ये तीसरे स्थान पे आता है, ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा। तड़ासन किस प्रकार का आसन है, तो इसके बारे में आपको बताना है कि तड़ासन किस तरह का आसन है। तो ये देखिए कैसा है, तो पहला ऑप्शन है आपके लिए इसमें विश्रामात्मक है या धनात्मक है, इनमें से कोई नहीं, या विकासात्मक है। तो ये विकासात्मक है, कोई भी आसन विकासात्मक होता है, इसीलिए इसको यहाँ भी इस तरह से भी आप इसको बाइफरगेट करके ध्यान में रख सकते हैं। उसके बाद देखिए योग का अर्थ क्या होता है, स्वयं से जुड़ना, लड़ना, बढ़ना या मुड़ना, तो जुड़ना होता है, ठीक है, यानी कि स्वयं से जुड़ना ही योग कहलाता है, ठीक। अगला है योग का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, यानी ऑब्जेक्टिव्स इसके क्या होते हैं महत्वपूर्ण योग का, इसको आपको बताना है। तो देखिए चिंतन करना, मानवता, मन पर नियंत्रण या महत्वाकांक्षा। तो देखिए योग का महत्वपूर्ण उद्देश्य होता है मन पर नियंत्रण करना, ठीक है, यानी कि अपने मन को एकाग्र करना या उस पर नियंत्रित कर लेना ही योग कहलाता है। और योग क्यों करता है लोग, यही कि अपने मन को शांत रख सके, अपने चित्त को शांत रखकर कोई भी चीज को, अपने कार्य को कर सके, ठीक है। योग के कितने अंग होते हैं, तो ये देखिए क्वेश्चन आ गया, योग के मुख्यतः आठ अंग होते हैं, ठीक है, इसको भी ध्यान में रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कौन कौन, यम नियम आसन प्राणायाम, ये सब जो हम आपको बताए थे आठों, उसको ध्यान में रख लेना है। फिर से योग दर्शन को अन्य नाम से भी जाना जाता है, वो नाम क्या है वही बताना है आपको कि योग दर्शन को अन्य नाम से जाना जाता है, तो वो नाम क्या है, तो स्वईश्वर सांख्य, ठीक है, स्वईश्वर सांख्य के नाम से भी इसको जाना जाता है, ठीक है। अगले प्रश्न को देखिए, ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि धारणा, धारणा जो होता है, धारणा का अर्थ आंतरिक चेतन को क्या करना होता है, एकाग्र करना होता है, शांत करना होता है, विकसित करना होता है, या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए धारणा का अर्थ होता है ना कि आंतरिक जो आपकी चेतना है उसको एकाग्र करना होता है, ठीक है। हमारे शरीर में कितने चक्र हैं, देखिए यही आपको बोले थे कि इसको ध्यान में रखना है आपको कि आ, आपके शरीर में कितने या हमारे शरीर में कितने चक्र हैं, तो वो सात हैं, ठीक है। सातों को ध्यान में रखिएगा, कल ही इसको पढ़ाया कि सातों चक्र कौन-कौन से होते हैं और उनका किससे क्या संबंध है, उसको भी अभी ऑब्जेक्टिव में आप देख ही लीजिएगा, बट उसको ध्यान में इसलिए रखिए चूंकि वहां से क्वेश्चन लगातार पूछ रहा है और पूछेगा भी, ठीक है। अगर देखिए ऐसा नहीं है कि हम जो पढ़ा रहे हैं वही क्वेश्चन आएगा, ऑब्जेक्टिव में थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, लेकिन जितना सब्जेक्टिव पढ़ाया है सब आएगा, यही जितना पढ़ा दिए हैं, ठीक है। क्योंकि सिलेबस में जो जो दिया था सब कुछ पढ़ा दिए हैं, इसलिए आपको टेंशन नहीं लेना है। आप अगर मैराथन जो है टू और थ्री नहीं देखें यूनिट का तो उसको देख लीजिए। उससे पहले देखिए यूनिट वन का जो है मेन मेन वीडियो बनाकर उसको हम पढ़ा दिए थे और बाकी दो यूनिट को तो हमने मैराथन करा के कराया हुआ है। इसके अलावा इसके ऊपर ऑब्जेक्टिव के भी क्वेश्चन जो हमने सॉल्व कराए हुए हैं दो वीडियो में, उसको भी एक बार देख लीजिएगा। और ये तो आपका तीसरा वीडियो है ऑब्जेक्टिव का, यानी कि देखिए हमने कोशिश किया है ना, ऑब्जेक्टिव भी आपको दे दे, सब्जेक्टिव भी दे दे, सब हमने कोशिश किया है। बट देखिए क्वेश्चन कहाँ और कैसा आएगा वो तो हमको भी नहीं पता है, ठीक है। हम भी सिलेबस के अकॉर्डिंग आपके लिए ऑब्जेक्टिव बना दिए, आपके लिए सब कुछ दे दिए, ठीक है। लेकिन पूछने वाला तो एग्जामिनर है, वो पूछेगा। अगर उसको मन होगा कि आपको उत्तर नहीं आना चाहिए या आप नहीं दे पाइए जवाब, तो ऐसा क्वेश्चन पूछेगा कि वो खुद भी उसको बैठा दीजिएगा बाद में तो नहीं बना पाएगा। लेकिन अगर उसको लगेगा कि हाँ हर कोई बच्चा अच्छा से लिखे, तो वो ढंग का क्वेश्चन पूछेगा, इतना ध्यान में रखिएगा, ठीक है।
योग दर्शन के अनुसार कितने प्रकार के क्लेश होते हैं? क्लेश कल बताए थे, ये पांच होते हैं, ठीक है। तो पांच प्रकार के क्लेश होते हैं योग दर्शन के अनुसार, इसको भी ध्यान में रखना है, ठीक है। योग के अंग होते हैं, कौन कौन से अंग होते हैं? आठ अंग हैं, तो आठों में से तीन ऑप्शन आपको दिया हुआ है, उसमें से आपको चुनना है। तो यम भी होता है इसका अंग, नियम भी होता है, आसन भी होता है, यानी कि उपरोक्त सभी हो जाएगा, योग दर्शन के अंग होते हैं, ठीक है। तो इसका भी सही उत्तर आपको ध्यान में रखना है, ठीक। अगले प्रश्न को देखिए, अगला प्रश्न है मणिपूरक चक्र स्थित होता है। तो देखिए मणिपूरक चक्र के बारे में आपको बताए थे कि ये जो है ना पूरे मन को यानी कि आपके पूरे शरीर को कंट्रोल करने का काम करता है और ये आपके बॉडी के मध्य भाग में स्थित होता है। कहाँ पे? नाभि के बीच में स्थित होता है, ठीक है। इसको कल पढ़ाए थे। ये चक्र सातों को ध्यान में रखिएगा, कौन कहाँ से और किससे रिलेटेड है। कोई जिह्वा से रिलेटेड है, कोई नाक से रिलेटेड है, कोई आपके जो है स्मरण शक्ति से रिलेटेड है, तो उस सब चीज को याद रखना है, ठीक है। एक सूर्य नमस्कार में कितने योगासन होते हैं, ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है, यानी कि एक सूर्य नमस्कार में टोटल बारह योगासन होते हैं, ठीक है। तो इसको भी ध्यान में रखना। देखिए ये सब फैक्चुअल है, यहाँ पे क्वेश्चन अगर फैक्ट से पूछेगा तो इसी तरह से पूछेगा, ठीक है। सूर्य नमस्कार करने का सही समय कब होता है, यानी कि सूर्य नमस्कार किसी भी व्यक्ति को कब करना चाहिए? तो देखिए शाम को करना चाहिए या प्रातः काल यानी सुबह को करना चाहिए या सूर्यास्त के समय करना चाहिए या सूर्योदय के समय, यानी कि जब सूर्य का उदय होता है उस समय करिए, या सूर्यास्त मतलब जब सूर्य मतलब अस्त होने लगता है यानी शाम होने लगता है तब करना चाहिए। कब करना चाहिए? तो इसका सही उत्तर होगा सूर्योदय, यानी सुबह सुबह इसको करना चाहिए सूर्य नमस्कार को, ठीक है। और सूर्य नमस्कार बड़ा ही इंपॉर्टेंट है हमारे दैनिक जीवन के लिए भी और हमारे शरीर के लिए भी, ठीक है। इस बात को भी ध्यान में रखना है, ठीक है। सूर्य नमस्कार के द्वारा किस भगवान की प्रार्थना की जाती है, यानी कि सूर्य नमस्कार कोई व्यक्ति करता है तो उसमें किस ईश्वर की यानी कि किस भगवान की उपासना या पूजा की जाती है इसके माध्यम से, तो इसमें सूर्य भगवान की पूजा उपासना की जाती है। बाकी ऑप्शन तो भगवान शिव थे, दुर्गा, ये सब है, लेकिन आपको सही ध्यान में रखना सूर्य, यानी कि सूर्य भगवान का उपासना, सूर्य नमस्कार है तो सूर्य भगवान, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए, उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, किस आसन में सिर फर्श पर और पैर ऊपर की ओर होता है, यानी कि किस प्रकार के आसन में जो है सर आपका जो होता है ना वो जमीन पर होता है और आपका पैर जो है हवा में ऊपर होता है, तो ये आपको बताना है। तो देखिए हलासन होता है या हंसासन होता है या शीर्षासन है या वकासन है, तो इसका सही उत्तर होगा शीर्षासन। शीर्षासन में क्या होता है ना, आपका जो माथा होता है ना वो नीचे और पैर जो आपका होता है वो ऊपर की ओर होता है, हवा में होता है, ठीक है। तो इसको भी ध्यान में रखेंगे आप। उसके बाद आ जाइए अगला प्रश्न है आपके लिए कि विशुद्ध चक्र का रंग कैसा होता है, यानी विशुद्ध चक्र जो होता है उसके रंग कैसे होते हैं, इसको हमने बताया था कल। तो इसका रंग होता है नीला, ठीक है, नीले प्रकार का ये होता है, नीले रंग का होता है, ठीक है। उसके बाद आ जाइए अगले प्रश्न को देखिए, जो लोग योग का अभ्यास करते हैं उनमें अनेक प्रकार की विलक्षण शक्तियां आ जाती हैं जिसे कहा जाता है, यानी देखिए हम आपको बताए थे योग का अभ्यास करने से लाभ क्या होता है शरीर को? देखिए, योग का जब अभ्यास करिएगा तो आप तो पहली बात निरोग रहिएगा, पहली बात। दूसरी बात, आप कोई भी काम करिएगा तो उसमें चंचलता आपके अंदर रहेगी, ठीक है। तीसरा, कोई भी काम करने में आपको आनंद आएगा, खुश रहिएगा। चौथा इसमें लाभ ये होता है ना कि योग जब भी आप करेंगे तो उससे आपको क्या होगा कि सिद्धि की प्राप्ति होती है। और सिद्धि का मतलब ये होता है, योगा, योग सूत्र में बताया गया है कि सिद्धि तभी इंसान को प्राप्त होता है ना कि जब वह अपने मन, मस्तिष्क सब पर अपना नियंत्रण कर लेता है तो वही होता है सिद्धि, ठीक है। जो व्यक्ति को सिद्धि प्राप्त हो जाता है ना बच्चों, वो अपने मन को इधर उधर विचलित नहीं होने देता, यानी कि उसका एकाग्र रहता है मन, ठीक है। तो यही होता है। पहली बात तो योगासन करने से पहला सिद्धि आपको प्राप्त होगा, लेकिन उसमें नियम जो भी है उसका पालन करके आपको करना होगा, ठीक। दूसरा, विभूति की प्राप्ति भी होती है इससे, ठीक है। तो ये दोनों ही ऑप्शन सही होगा, यानी कि इसका उत्तर जो होगा वो सी होगा, ठीक। इसको ध्यान में रखेंगे। प्राणायाम के लाभ क्या है? प्राणायाम जो होता है ना बच्चों, ये श्वास से संबंधित होता है, ठीक है। इसमें श्वास को रोकना और छोड़ना प्राणायाम के अंतर्गत आता है। ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि प्राणायाम किससे संबंधित होता है, तो वो श्वास वाली क्रिया जो हमारे शरीर में होती है उससे संबंधित होता है, ठीक। दूसरी बात, प्राणायाम के लाभ ये होते हैं ना कि इससे तनाव कम होता है, यानी कि मानसिक तनाव जो आपके अंदर होता है, यानी कि कोई भी चीज को करने को लेकर तनाव है तो वो सब कम होगा। एकाग्रता बढ़ती है, यानी कि किसी भी चीज के प्रति आप सोचने की क्षमता क्षमता बढ़ती है, किसी भी चीज को आप अच्छे से समझ पाते हैं इसी के माध्यम से, ठीक है। तनाव से छुटकारा, यानी कि आपको जो किसी भी तरह का तनाव है यानी टेंशन है उससे आप छुटकारा पा सकते हैं, यानी कि उपरोक्त में से सभी हो जाएगा इसका उत्तर, ठीक है, कि प्राणायाम के यही सब लाभ है, ठीक। अगले प्रश्न को देखिए, अगला प्रश्न आपके लिए क्या है उसको देखिएगा आप। योग में प्राणायाम शब्द किसको संदर्भित करता है, यानी प्राणायाम जो शब्द है ये योग दर्शन में किसको मतलब संदर्भित करता है, तो यही इंद्रियों की वापसी को या स्वतंत्र श्वास का नियंत्रण को, या निश्चित ध्यान को, शारीरिक मुद्रा को। तो देखिए प्राणायाम जो है श्वास पर नियंत्रण करना ही प्राणायाम कहलाता है एक तरह से, ठीक है। तो वही चीज को संदर्भित करता है, इसको भी ध्यान में रखिएगा, ठीक है। इनमें से कौन सा खड़ा होकर किया जाने वाला आसन है, 24 नंबर क्वेश्चन है कि कौन सा आसन जो है उसको खड़ा होकर किया जाता है। तो आपको आसन जब पढ़ा रहे थे ना, ताड़ासन है, फिर मयूरासन है, श्वासासन, शवासन है, ये सब जब आपको पढ़ाए तो वहां पे बताए थे कि कौन सा लेट कर किया जाता है, कौन सा बैठ कर किया जाता है, कौन सा खड़ा होकर किया जाता है। तो इसका सही उत्तर आपको चुनना था, तो सही उत्तर इसका क्या होगा, ताड़ासन। ताड़ासन जो होता है ना, ये खड़ा होकर किया जाने वाला आसन है। और इसमें आप देखिएगा कोई भी व्यक्ति एकदम दोनों हाथ को ऊपर करके श्वास को छोड़ता है और लेता है, इससे क्या होता है ना, उसके बॉडी का जो वेट है ना उसको वो संतुलित कर पाता है और उसके मसल्स जो होते हैं वो मजबूत होते हैं। दूसरा बात, इससे शरीर का जो रक्त का संचार है वो तेजी से एक जगह से दूसरी जगह हो पाता है, ठीक है। और इससे जो भी ब्लड प्रेशर वाली जो दिक्कतें हैं वो कम होती है, ठीक है। तो इसको भी ध्यान में रखना है, इससे संबंधित जो भी लाभ है आपके लिए, ठीक। अगले प्रश्न को देखिए, निम्न में से कौन सा आसन विश्रामासन विश्रामात्मक आसन है, यानी कि वो कौन आसन है जिसको आप सो करके करते हैं, यानी कि लेट करके करते हैं, ठीक है। तो वो आसन कौन होता है, तो वो होता है शवासन। शवासन का मतलब ये होता है ना कि सब के आकार में, जो कि आपने लाश को देखा होगा उसको कैसे रखा जाता है, लेटा कर रखा जाता है। तो ठीक ऐसे ही ये जो विश्रामात्मक आसन है ना, ये शवासन है। इसको भी एकदम आप अपने पूरे बॉडी को एकदम, जैसे कि आप बेड पे सोते हैं ना, उसको एकदम पूरा खुला छोड़ दीजिए और सो जाइए चुपचाप, एकदम एकदम आपको हिलना डोलना नहीं है। तो इसी को बोला जाता है शवासन, ठीक है। इससे क्या लाभ होता है ना, इससे ये होता है ना कि शरीर में जो पेन वगैरह है या फिर आपको नींद आने की जो समस्या है ना, वो सबसे आपको छुटकारा मिलेगी, ठीक है। इसको भी ध्यान में रखना है आपको। निम्नलिखित में से किस आसन के द्वारा ध्यान लगाने का काम किया जाता है, यानी कि ध्यान लगाने के लिए कौन से आसन का प्रयोग ज्यादातर किया जाता है, तो इसका सही उत्तर आपको चुनना है। तो देखिए पद्मासन है या सिद्धासन है, उसके बाद देखिए स्वास्तिकासन है, तो इसमें से सभी हो जाएगा, यानी कि पद्मासन हो, सिद्ध सिद्धासन हो या स्वास्तिकासन हो, ये तीनों का यूज किया जाता है किसके, ध्यान लगाने के लिए, यानी किसी भी चीज पर अपने ध्यान को केंद्रित करने के लिए इसी आसन का प्रयोग किया जाता है, इन सभी आसन का, ठीक है। तो इसको भी ध्यान में रखना है कि कौन आसन किसके लिए रेलिवेंट है और उससे क्या लाभ होता है, ठीक है। जिसको हमने पढ़ाया भी है तो उसको एकदम आराम से देखिए, आपके पास समय है, कल एग्जाम है, आपका ऑब्जेक्टिव जो है ये 15 से 16 मिनट का है आपके पास, ठीक है। हमको लगता है मुश्किल से 15 मिनट का ये ऑब्जेक्टिव होगा। अब इसको देख लीजिएगा तो उसके बाद कुछ नहीं कीजिए, आप बहुत पढ़ लिए हैं, 5 बार पढ़ लिए हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये जो है ना टेक्निकल वर्ड वाला टॉपिक है, इसमें दर्शन का बात किया गया है, इसीलिए आप कुछ नहीं कीजिएगा, फिर से एक बार वीडियो को रिवाइज करके देख लीजिएगा। इससे क्या होगा ना, आपका पूरा रिविजन हो जाएगा। देखिए सुनने के बाद बहुत ज्यादा चीज याद रहता है और जब आप पढ़िएगा तो वही चीज आपको रिकॉल होगा, ठीक है, और उसी चीज को आप लिख भी पाइएगा, ठीक। तो इसलिए आप एक बार दो बार जरूर देखिए, उसको लाभ लीजिए, क्योंकि आपके पास समय है अभी। अगर आपके पास 6 घंटा भी है तो आप 6 घंटा पढ़ लेते हैं ढंग से, तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा ना वो समय का यूज। उसके बाद अजी अगला टॉपिक क्या है, अगला क्वेश्चन है, योग सूत्र में के कौन से अध्याय में समाधि के प्रकारों का चर्चा है, यानी कि समाधि जो है ना उसके बारे में कहाँ पे चर्चा किया गया है, यही बोल रहा है कौन से अध्याय में, तो आपको ध्यान में रखना है कि ये चौथे अध्याय में इसकी चर्चा है, ठीक है। उसके बाद देखिए सूर्यभेदी प्राणायाम लाभदायक होता है। सूर्यभेदी प्राणायाम से हम लोग को क्या लाभ मिलता है वही बताना है आपको। शरीर की कोशिकाओं को शुद्ध करता है, ये बिल्कुल सही बात है। शरीर में गर्मी बढ़ाता है, ये भी सही है। मन शांत करता है, यह भी सही है। यानी कि इसका सही उत्तर आप चुनिएगा तो इसका सही उत्तर उपरोक्त में सभी हो जाएगा, ठीक है। यानी कि सूर्यभेदी प्राणायाम से हम लोग को ये लाभ है ना, इसमें शरीर की जो कोशिकाएं हैं जिससे हमारा शरीर निर्मित हुआ है उसको मजबूती प्रदान करता है। उसके बाद शरीर में जो है टेम्परेचर को बढ़ाने का काम करता है। जैसे देखिए कोई भी इंसान है उसका अगर टेम्परेचर उसके शरीर का कम हो जाए ना तो उसको बहुत तरह की दिक्कतें होने लगती है। अगर टेम्परेचर बैलेंस नहीं रहेगा आपके शरीर का तब तक आप बहुत दिनों तक सर्वाइव नहीं कर सकते, ठीक है। इसको भी ध्यान में रखना और मन को शांत भी ये करता है, तो तीनों बातें ध्यान में रखनी है आपको, ठीक।
अगले सवाल को देखिए, शीतली प्राणायाम लाभदायक होता है, यानी शीतली प्राणायाम जो है वो किसके लिए लाभदायक होता है? तो पेट की गर्मी और जलन को कम करने के लिए, बिल्कुल सही बात है। शरीर में अतिरिक्त गर्मी को कम करने के लिए, यानी कि आपके शरीर में बहुत ज्यादा टेम्परेचर बढ़ गया, यानी कि जो लिमिट है उससे ज्यादा हो गया ना, तो उसको कम करने के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद वायु संबंधित सभी दोषों को दूर करने के लिए भी ये मतलब बहुत इंपॉर्टेंट होता है, यानी कि उपरोक्त में से सभी। शीतली प्राणायाम का मतलब सीधा आप समझिए ना, ये आपके शरीर को शीतल यानी कि ठंडा प्रदान करता है, ठीक, ठंडक प्रदान करता है, ठीक। उसके बाद देखिए गर्मी कम करने वाला प्राणायाम कौन है? तो वही है शीतली प्राणायाम है, जो कि आपके शरीर की गर्मी जो टेम्परेचर है उसको कम करने का काम करता है, ठीक। तो इतना चीज आपका था, तीस क्वेश्चन हमने कराया है, और एक डाउट जो कल से ही आपका बना हुआ था उसको भी हमने क्लियर कर दिया है कि भाई देखो, आपसे अगर बोले कि योग सूत्र को क्या भाग में बांटा गया, तो पहला समाधि साधन, उसके बाद विभूति पाद, उसके बाद देखिए केवल पाद, ये चार पार्ट में बांटा हुआ है। और चारों को जब जोड़िएगा तो समाधि पाद इक्यावन है, उसके बाद देखिए साधन पाद पचपन है, उसके बाद विभूति पाद पचपन है और चौंतीस है केवल पाद। इन सबको जोड़िएगा तो वन नाइनटी फाइव सूत्र हैं जो कि एकदम किताब में लिखा हुआ है, ठीक है। अब आपको लगता है कि नहीं, हम जो पढ़ा रहे हैं वो गलत है, और जो आपको मतलब कि आप देखिए बहुत से टीचर भी आपको बता दिए होंगे वन नाइनटी सिक्स है। तो देखिए जहां भी किताब का रेलिवेंट आपको मिले तो उसको तो आपको मानना ही पड़ेगा, क्योंकि किताब से बढ़ के तो कुछ है नहीं, गूगल वूगल भी नहीं है, तो इसीलिए आपको किताब का बात मान लेना चाहिए हमारे हिसाब से। बाकी आपको जो अच्छा लगे वो कीजिएगा। हमने दोनों ही किताब का रेफरेंस आपको दे दिया था, पहला तो ये था और दूसरा यह था, दोनों को आप देख लीजिए, दोनों में एकदम बढ़िया से इसके बारे में बताया गया था, ठीक है, जो कि हमने आधार बनाकर आपको पढ़ाया है, पढ़ा भी दिया था, ठीक। तो बाकी आपको जो अच्छा लगे वो आप कीजिएगा। बाकी आज विदा लेते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे ना तो अपने दोस्त यार में जरूर शेयर कीजिएगा, ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके और उनको भी सही नॉलेज मिल सके, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।